माही सिंग राजपूद और वेल्कम बैक टो माई चैनल जी के जी स्कूइद सुगाईच कैसे हैं आप सब आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे अच्छे मैं आप लोगों के लिए स्टी पप्रिकेशन का टेस्ट सरी इलेवेंध लेकर आई हूँ तो चलिया आज का वीडियो इस्टार्ट करते हैं वीडियो इस्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्रस्नली प्लीच मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब लाइक और ज्यादा से ज्यादा फैमिली और फ्रेंट्स के साथ सेर करना ना भूलें आप मुझे फेस्बूक और इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर शक्ते हैं जिसका लिंक मैं आपको डिस्रिप्सिन बॉक्ष में प्रोवाइट करूँगी प्र पीटी प्रोवाइट करें कि इंसुलीन का कार क्या है तो यह ब्लड में ग्लुकोच की मात्रा को सामान्य बनाये रखता है नेक्स्ट है कि मल जल उपचार के मंधन टैंक का कार किसे निकालना है ओप्सन ए तेल और वसीय प्रदार्थ को नेक्स्ट निम्न लिखित संयों जनामे में से कौन सा विशान हो यानि वाइरस मानवों के संक्रामक हैं ओप्सन सी एच्पाइब एन बन वाइरस की बात करें जिसे इंफ्लूंजा वाइरस कहते हैं तो यह इंफ्लूंजा वाइरस एसे बढ़ फ्लू नामक रोग होता है यह जनरली मुख्य रूप से पक्छियों में होता है नेक्स्ट है कि एक पक्छी तथा कीच के पर क्या होते हैं ओप्सन बी इच प्रिति अवियव नेक्स्ट यहां पर मैश्टा फॉलॉइंग आप देख सकते हैं अगर आयोडीन की बात करें तो आयोडीन की कमी से पिपल सफ्रिंग फॉम ग्वाइटर नामक विवारी यह से गलकंड या घेंगा रोग कहते हैं आयरन की कमी से एनेमिया हो जाता है जिसे हिंदी में सुक्ष मानू रख्ताल पता कहती हैं अगर निया सीन की बात करें तो इससे पिलागरा होता है तो इससे प्रितामीन प्रणासी रख्ताल पता तो इस पॉइंट सॉब यू से इसका जो करेक्ट अंसर हो जाएगा वो आप्सन नम्बर डी हो जाएगा किसी पादप का वह हिस्सा जो दूसरे पादप पर लगाया चाहता है कहलाता है ओप्सन बी कलम कैगर बात करें तो अगर एक पादप का रने या पेड़ का दूसरे पादप पर लगाने के लिए इस लिए लगा जाता है चूकि इससे न्यूट प्ल tracked होता है कलम अलैंगिंग विधी का एक प्रकार है नेक्स्ट है कि जल समवर्धन पौधों के करसन की एक विधी है जिसमें निम्द में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है तो जल रेट तथा प्रकास का प्रयोग किया जाता है बट option A is correct यानि मिट्टी का प्रयोग यहां पर नहीं होता है next है कि क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है option B magnesium next आलू में अक्छियां मदद करती है अक्छियां का मतलब होता है आख option B is correct काईक जनन में next निम्द में से कौन सा एक विलुक्त प्रानी है option A यात्री कपोट यानि red data book list के according यात्री कपोट किसे passenger pigeon भी कहते हैं वह एक विलुप्त प्रानी है सराब पीकर गाड़ी चलाने वाले ड्राइवरों की जाच करने के लिए पुलिस त्वारा पर्योग दिश्वांस विसले सक किस रसाइनिक आधार पर कार्रे करता है काफी अच्छा question है its correct answer is option number C यानि redox अभी क्रिया next acronym निखित किन कनों में कनिये तरंग की द्वी प्रकृती पाई जाती है तो option C electron में particle wave यानि कनिये तरंग की दो नेचर पाया जाता है next acronym निखित में से कौन सा एक लोहे का अयश्क है option C लोहा उलका लोह उलका जिसे साइडे राइट भी कहती है तो ये लोहे का एक प्रमुक्र अयस्क होता है इसने मुखिता iron carbonate यानि FeCO3 पाया जाता है या iron का एक महत्यपूर्ण खनिच है because इसमें iron की महत्रा प्राया 48% तक होती है next है कि iodine और potassium chloride की मिस्रन से iodine को अलग किया जा सकता है option C by the process of sublimation यानि उर्धवा पातन के जरिये next nylon के अविस्कार के साथ निम्द में से कौन संबंधित है its correct answer is option number D यानि डॉक्टर वैलस एच कैर्थार्स अगर nylon के बात करते हैं तो इसका यूज जिनरली तंबू बनाने में sports bag बनाने में वर्दी पैरासूट कालीन रसिया इट्सेक्टरा बनाने में nylon का यूज किया जाता है next है कि ताप उतक्रमन होता है option A धनात्मक रास त्वारा किनरली उचाई पर बढ़ने पर जैसे temperature डाउन हो जाती है कमी होने लगती है तो उसी को ही ताप उतक्रमन कहते है next है कि स्वेट प्रकास को भीन-भीन रंगों में भक्त करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है धिकान्स विद्ध सक्ति प्रकट होती है option A दिस्त्र प्रकास के रूप में यानि प्रोमिनेंट लाइट के रूप में next है कि आप एक्षिक के विशेश सिधान्त के अनुसार किसी कन का द्रव्यमान option A एक प्रेचक के संबंद में वेग में बढ़ोत्री के साथ बढ़ता है next है कि निम्नलिखित में से कौन सा CRT का हिस्सा नहीं है तो देखिए फॉस्फर प्रपरच्छाया आच्छाद और इलेक्ट्रॉन गन ये तीनों CRT के हिस्सा है पर option D इस करेक्ट यानि गैस प्लाज्मा की अगर बात करें तो ये CRT का हिस्सा नहीं है cathode कीरन नलिका एक निर्वात नलिका होती जिसमें एक इलेक्ट्रॉन कन और एक फॉरोसन पटल होता है तो option D यहाँ पर correct है गैस प्लाज्मा के बारे में नेक्स्ट एक निर्वन लिकित में से भारतिय संविंधान सभा का अध्यक्ष कौन था option A इस करेक्ट डॉक्टर अजंदर प्रसाद देख की जब भारतिय संविंधान सभा की पहली बैठक 9 दिसमबर 1946 को की गई तो उस समय आस्थाई सदस्त के रूप में डॉक्टर सच्छतानंद सिन्हा का चुनाओ कर लिया गया था हलाकि उसको जस्ट दो दिन बाद यानि 11 दिसमबर 1946 को जब दूसरी बैठक की जाती है तो अस्थाई सदस्त के रूप में डॉक्टर जंदर प्रशाद चुने जाती है तो अकर आप से इक चाम में आ अस्थाई सदस्त पूछे तब उसका अंसर डॉक्टर सच्छतानंद सिन्हाजी हो जाएंगे और अगर अस्थाई पूछेगा तो डॉक्टर अजंदर प्रशाद नेक्स्ट है कि अस्थानिय स्वासासन संस्था से निर्वाचित पद्धारकों को हटाने का प्रत्याहन प्रावधान कहां लागू किया गया था ओप्सन ए मद्द प्रदेश में नेक्स्ट है कि भारतिय संसथ में लोक लेखा समीती का अध्यक्ष होता है ओप्सन ए विपक्ची दल का नेता नेक्स्ट मौलिक अधिकार निलंबित किये जा सकते हैं रास्टपती द्वारा परंतु मौलिक अधिकार को रास्टपती स्वैक्षा से निलंबित नहीं कर सकता विकाज रास्ट्री आपात कालीन सक्तियां संसत के अधीन होती है नेक्स्ट है कि भारती सम्बर्ती सुची की धारणा किस तेश के सम्बिन्धान से ली गई है ओपसं C इच गर्ट अस्ट्रेलिया की सम्बिन्धान से कुछ और भी इंक्लूट किये गेंडेन कंस्टियूशन में जैसे प्रस्तावना की भासा केंद्र राच्य संबंध इट सेक्टरब अगर प्रस्तावना सिर्फ पूछेगा तो वह प्रस्तावना अमेरिका से लिया गया है बट प्रस्तावना की जो भासा है वह अस्ट्रेलिया से ली गई है तो आप इसमें कन्फ्यूज ना करें निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार केवल भारत के नागरिकों के लिए है ओप्सन डी इच करेक्ट अभी व्यक्ति की सुदंत्रता जिसका वर्णन आर्टिकल 15, 16, 19, 29 and 30 में है तो चलिए आगे बटर 27 की तरफ की मंडल आयोग रिपोर्ट किस से संबंधित है ओप्सन ए इच करेक्ट अन्य पिछडे वर्गों से और मंडल आयोग रिपोर्ट के अगर बात करें तो मंडल आयोग की गठन 1979 स्वी में जनता पाटी की सरकार दोरा की गई थी नेक्स्ट है कि स्वीचर लैंड में प्रत्यक्ष विधान में क्या होता है ओप्सन ए सहर संब्रिधी नेक्स्ट भारत का पहला आराजनितिक रास्ट पती कौन था काफी इजी कोस्टन है डॉक्टर एपीचे अब्दुल कलाम इस राइट एंसर या एक परमानू वैग्यानिक थे इन होने विजन 2020 ते था पूरा योजना के माद्यम से रस्ट्रेय विकास हेतु सरकार को प्रिरीद किया था नेक्स्ट है कि भारत के संब्धान का कौन सा आर्टिकल भारत को कल्यानकारी राचिगोसत करने से संबन्धित है आप्सन बी इच करेक्ट आर्टेकल 39 नेक्स्ट भारप के अतिरिक्ट प्राइड डीप ये परवत निर्मित हुए आप्सन बी पहली ओजोई महा कल्प में नेक्स्ट है कि निम्नलिकित के अंदर सासित प्रदेसों में से ओंज जंजाती के लोग किसमें रहते हैं अगर अंदर मान निको बारदीप समों की बात करें तो अंदर मान निको बारदीप समों के छोटा अंदर मान दीप के पस्चिमी हिस्से में जेनरली ओंड जंजाती के लोग निवास करती हैं नेक्स्ट है कि ग्रेट हिमाले यानि महान हिमाले की उचाई क्या है तो देखे ग्रेट हिमाले की जो उचाई है एवरेज हाइट वो 600 मीटर है जबकि हिमाले की जो सरवच्च चोटी है बाउंट एवरेज इसकी हाइट एप्रोक्स 8848 मीटर है तो उस पॉइंट व्यू से ऑप्सन ए यहाँ पर में रस्ट ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा यानि 84850 मीटर यहाँ पर मैं आपके नौरेज के बतला दूँँ कि ज़्यादा तर जो ऑप्सन यहाँ पर एजामिनर सेट करते हैं वो एक्जक्ट नहीं देते हैं अप्रोक्सिमेट देते हैं तो अप्रोक्सिमेट भैलू जो रहेगा आप उससे एक्जाम में टिक लगा कर आ सकते हैं नेक्स्ट एक इनिम नरीकित में से कौन से जल प्रपात नदी युग मिश्रूमेलित नहीं है तो हुंडरू जल परपात सुरनर एका नदी पर बनाई गई है सही है जोनहा जल परपात राहू नदी पर यह भी सही है दसोंग जल परपात कांची नदी पर बटाउपसन डीच करेक्ट यानि लोध जल परपात बराकर नदी पर ना बना कर अगर लोध जलपरपात की बात करें तो जारखंड के लाते हर चिले में बूढ़ा नदीबर बनाई गई है तथा लोध जलपरपात को बूढ़ा घार्ट जलपरपात के नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट है कि दिये के कूट की सहाईता से हर इत क्रामती के घटक चुनिये उच उत्पादन देने वाली किस्म के बीज मिस्प्रिंट हो चुका है जिसका जो करक्ट अंसर हो जाएगा वा अप्सन नमबर डी हो जाएगा यानि सभी चारो नेक्स्ट है कि भारत के प्रतिविक्ति उच्जा की खपत वर्स 1994 इस्वी में क्या थी तो देखिए अगर इजक्ट वैल्यू की बात करें तो वह थी 244 केजी बट यहां पर नियरेस्ट उप्सन नमबर सी दे रहा है यानि 243 किलो ग्राम तेल के बरावरत उप्सन सी यहां पर करेक्ट है नेक्स्ट है कि भारत में सरव प्रतम दूर भास का प्राद उर्भाव किस वर्स हुआ उप्सन एच करेक्ट्सन उनीस सो पचास इस्वी में नेक्स्ट विस्व की सबसे उची चोटियां किस प्रकार के परवतों में पाई जाती है उप्सन बी यह नवीन मोड़दार परवत में पाई जाती है जो कि जितने भी दुन्या के सबसे उची उची चोटी है जैसे माउंट एबरेस्ट, सागर माथा, सहित प्रथम दस सरवत चोटियां हिमाले परवत स्रेली में स्थित है और हिमाले परवत जो है वो एक नवीन मोड़दार परवत है तो उप्सन बी यहां पर करेक्ट हो जाएगा दक्षिन अमेरिका के सबसे बड़ी नदी है उप्सन बी अमेजिन और अगर अपवा तंत्र की अपवा छत्र के दृस्टी से बात करें तो यह अमेजिन नदी जो है दक्षिन अफ्रिका के सबसे बड़ी नदी है बट एकॉर्डिंग तो अफवा छत्र की दृस्टी से यह संसार की सबसे बड़ी नदी हो जाएगी अमेजिन नेक्स्ट है कि पॉड जोल क्या है आप्सन एक कौन धारी बन प्रदेसों में पाई जाने वाले मिटी का नाम है पॉड जोल पत्थर के कोईले के भंडार में कौन देश संसार में अगरनी है तो अगर प्रजेंट सिच्वेशन की बात करें तो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा पहला पोजीशन पर यूएसे बट यहां पर यूएसे नहीं है तो एकॉर्डिंग टू आप्सन करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा दूसरा पोजीशन पर छीन है और तीसरा पोजीशन पर हमारा भारत है यह नवीन आकड़ा के अनुसार ऐसे बताया गया है ग्रिस्मकाल में आत्र उस्मा यानी हुमिड हीट का अनुभव होता है जब मौसम ऑप्सन टी इच करेक्ट उसम वाला यानी मगी होता है सामूही खपत से तात पर रहे है ऑप्सन टी देश के नाकरिक द्वारा की गई खपत नेक्स रास्ट्रिय आए किसमें निर्मित होती है ऑप्सन टी किसी उत्पादक गती विधी द्वारा नेक्स किसी निश्चत सम्यावधी में किसी देश में उत्पादित वस्तूओं और सेवाओं के कुल मुल्ले को क्या कहते हैं आप्सन बी इच करेक्ट रास्ट्रिय आए नेक्स्ट सकल रास्ट्रिय उत्पाद से मुल्ल हरास छूट क्या कहलाती है तो आप्सन सी इच करेक्ट निवल रास्ट्रिय उत्पाद नेक्स्ट जी एन पी माइनस रासन अव मुल्यन क्या फाइंड करने की फर्वुला है तो आपसन सी एन एन पी यानि निवल रास्ट्री उत्पाद नेक्स्ट किसी प्रकार उत्पादों के लिए CACP न्यूंतम संभर्थन कीमत की सिफारिस करता है अगर CACP के फॉल फर्म की बात करें तो इसका फॉल फर्म होता है Commission for Agricultural Cost and Prices तो आपसन बी इच करेट क्रिसी उत्पाद नेक्स्ट है कि प्रसम पंचवर्थिय योजना की प्राथमिक्ता क्या थी आपसन सी क्रिसी का विकास नेक्स्ट द्वीतिय पंचवर्थिय योजना किस मॉडल पर अधारित था आपसन दी महालो नोविस मॉडल पर और द्वीतिय पंचवर्थिय योजना की काल थी फ्रॉम 1956 तो 1961 इसका लक्ष था तिव्र और ज्योगी करन दो देशों के वीच वस्तु वीनमय याने एक्सेंज और कॉमोडिटीज को क्या कहती है आपसन बी इच करेक्ट द्वी पक्षिय व्यापार नेक्स्ट यदि धन यानी मुद्रा बहुत अधिक हो और माल बहुत कम तो वह स्थिती होती है नेक्स्ट किस काल में अचूत की अभधारना इसपस्ट रूप से उदित होई है तो इसका करेक्ट अंसर आपसन नमबर बी यानि उत्तरवैदी काल हो जाएगा बट कहीं कहीं पर आप देख सकते हैं आपसन धर्म सास्तर का काल भी दिया होता है बट धर्म सास्तर का काल वो गलत है चूकि आप खुद के वाल काल के औरी के अपसन धर्म सास्तर काल कि आपसन धर्म सास्तर काल नेक्स्ट अवेस्ता और रिकवेत में समानता है अवेस्ता किस छत्र से सम्बंदेत है ओप्सन बी इरान से नेक्स्ट गौतम बुद्ध का जन गब हुआ था ओप्सन ए पांच सो तिरसट इस्वी पूर्व में कपिल वस्तु लुम्बिनी में तो चलिए नेक्स्ट है कि एलोरा गुफाओं का निर्मान कराया था ओप्सन सी ने क्रिस्ट पर्थम जो रास्ट कूट सा सकता उसने लोरा गुफाओं का निर्मान करवाया था नेक्स्ट है कि निम्द लिखित में से कौन भूमी उत्पाद पर लगने वाले कर को इंगित करता है ओप्सन डी यहां पर थोड़ा सा मिस्प्रिंट है सेकेंड ना होकर यह हो जाएगा यानि फस्ट थर्ड और फॉर्थ ठीक है ना फस्ट थर्ड और फॉर्थ खराज उस्त्र और मुक्त यह तिनों भूमी उत्पाद पर लगने वाले टेक्स थे बढ़ अगर खुम्स की बात करते हैं तो यह एक धर्म निर्पेक्च कर था यह लूट का दन होता थ जो युद्ध में सत्रु राच्चे की जनता से लूट में प्राप्त होता था तो ऑप्सन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा बढ़ यहाँ पर थोड़ा सा मिस्प्रिंट हो चुका है फस्ट थर्ड और फॉर्थ तो जली नेक्स्ट है कि चित्तौर की किरती अस्थम निर् बान करवाया था नेक्स्ट है कि अक्बर का मकवरा कहा इस्थित है मुगल सासन में तांब का शिक्शर कहलाता था quègenommen करेक्ट के मुगल काम कि तांब कैसी को दाम तरह रुप्या कि अगर बात करें तो यह चांदी का सिक overlapping त्य स्टotz तहां प्रुπαal कि संब्झ से था ओप्शन ए राच्छ कानून से नेक्स निंद निकीत में से किसने 1857 के विद्रो को एक सड्यंत्र की संग्या दी थी तो देखे 1857 के विद्रो के बारे में अलग-अलग विक्तियों का अलग-अलग मत था तो ओप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा सर, जेम्स, आउट्रब एवं डबलू टेलर का कथन था कि 1857 का विद्रो जो है वो हिंदू-मुस्लिम सड्यंत्र है नेक्स्ट है कि दलित वर्गों का संग अस्थापित किया गया था ओप्शन ए इचकरेक्ट डॉक्टर भीम राव अंबेडकर के द्वारा सन 1920 इस्वी में नेक्स्ट सेंट्र लेजिसलेटिव एसेंबली का प्रतम भारतिया अध्यक्षनी स्पीकर कौन था ओप्शन भी विठ्थल भाई जे पटेल और विठ्थल भाई जे पटेल ने सेंट्र लेजिसलेटिव एसेंबली के अध्यक्षता सन 1925 इस्वी में की थी नेक्स्ट है कि राजनेतिक्स उधारों को लेकर विरोथ करने वाले पहले भारतिये कौन थे और सुरंदर नात्व एनरजी नहीं कलकत्ता में इंडियन एसोसियेशन के स्थाफना 1876 इस्वी में की नेक्स्ट एक इंडियम नर्गित में से कौन सा आयोग के विद्धरों के दमन के बाद भारतिये फौच के 900 बटन से संबन देते हैं और सेना की रजिमेंटों को जाती समुदाय और धर्म के आधार पर भिगाजित कर दिया गया यहाँ पर बंगाल में यूरोपिय सैनिकों का भारतिय सैनिक सोजे रेस्टियो था वो वन इच्टू टू के अनुपात में था जबकि मद्रास्ता था बंबड़ी में यहाँ अनुपात वन इच्टू टू थी रखा गया तो यही पीला योग था इन में से कौन बिहार में किसान अनुदों के साथ जुड़े थे और डॉक्टर आजंद्र परशाद नेक्स्ट इस मिसाल में हम मुसल्मानों को हिंदों से भिड़ा नहीं पाएं निम्न लिकित में से कौन सी एक घटना से एंचिसन के इस कथन का संबंद है आप्सन C खिलाफत और असहयोग गांधोलन नेक्स्ट है कि मुंगेर के बरियाताल विरोध का उद्दिस्ट क्या था आप्सन A बाकस्त भूमी की वापसी की मांग तो चलिए फ्रेंट आप यहाँ पर से देख सकते हैं करेंट अफेरी स्टार्ट हो रहा है नेक्स्ट मगथ सामराज में कलिंग का विल है निंद सर्व परथम किसके द्वारा किया गया था आप्सन B महापदम नंद की द्वारा नेक्स्ट है कि महावीर के अनुयाई क्या कहलाते थे काफी इजी कुस्टन है जैनी नेक्स्ट ग्यारवी पंच वर्सिय योजना में गरीबी में कितने परतिसत लक्ष निरधारित किये गए थे देखिए इस बुक के एकॉर्डिंग इसका करेक्ट अंसर ऑप्सन नंबर बी यानि 22 परतिसत दे रहा है बर जहां तक मेरा नौलेज है इसका करेक्ट अंसर 22 परसेंट ना होकर मेरे एकॉर्डिंग 10 परसेंट होना चाहिए तो आप भी थोड़ा इसे अब खुद से देख लीजेगा किसका करेक्ट अंसर क्या होगा नेक्स्ट है कि मघी बोली सैली का जनक किसे कहा जाता है ओप्सन बी इच करेक्ट सूरेस दूबे को नेक्स्ट मल मास मेला बिहार में कहां आयोजित किया जाता है ओप्सन सी राजगीर में नेक्स्ट दुईतिय बोस संगीती के अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी। देखे दुईतिय बोस संगीती का योचन बैसाली में 383 इस्वी पुर्व में हुई थी। काला सोक के सासनकाल में जिसके अध्यक्षते साबक मीर यहाँ पर थोड़ा सा मिस्प्रिंट हो चु संकाल में हुआ था अभी मैं जस्ट बतला चुकी हूं काला सोक के सासनकाल में वैसाडी में नेक्स्ट है कि त्री पक्षे संघर्स में पाल वंस की तरफ से सरोप्रथम किसने भाग लिया था तो ऑप्सन भी इच करेक्ट धर्म पाल ने तो चले फिन अब हम लोग करेंट अ आज का अमेरिकी कंपनी द्वारा विक्सित किस वैक्सिन का ट्रायल भारत में बच्चों पर किया जाएगा काफी अच्छा कुस्टन है ऑप्सन सी इच करेक्ट यानि नोवा वैक्स नेक्स्ट वैस्ट वैस्टिक सांती सूचकांग तो हच्चार 21 के संबंद में कौन सा कथ सही नहीं है तो आप्सन भी यानि केवल थर्ड कतन यहाँ पर सही नहीं है बाकि फस्ट और सकंड सही है फस्ट है कि इसमें परतम अस्थान आइसलेंड को प्राप्त हुआ और भारत का जो पूजिसन था वो 135 था नेक्स्ट एकिनिम ने लिकित में से किस राची सरकार द्व हर्वर्ड का फार्म पर रिक्षन सुरू किया है उपसन डी असम ने नेक्स्ट है कि हाल ही में ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर एथलीट लॉरल हर्वर्ड का संबंद किस देश से है तो आपसन सी इच करेक्ट न्यूजी लैंड से नेक्स्ट है कि हाल ही में किंद्र सरकार ने किस किंद्र सासित प्रदेश में हाइडरो कारवन पर यूजना के प्रस्ताओं को मंजूरी दी है उपसन डी पुदू चेरी नेक्स्ट है कि पैरा ओलंपिक खेलों में दिव्यांग जनों को पुरुचाहित करने के लिए किस मंत्राले दौरा दिव्यांग खेल केंद्र की स्थापना की जाएगी ओप्सन ए समाजिक न्याय एवं आधिकारिक्ता मंत्राले के दौरा नेक्स्ट हाल ही में भारती मूल की किस महिला को यूरोपी आविसकार पुरुसकार दोहचर 21 सम्मानित किया गया ओप्सन बी सुमित्रा मित्रा को नेक्स्ट निम्दने किस रच में तीन दिवस्योते वहार रच महत्सम मराया गया ओप्सन ए उडी सामे नेक्स्ट है कि एकानवा दादा साहफ वाल के पुरुषकार से निम्न मेंसे किसे सम्मानit किया गया ओपसन वी रजनी हांथ को नेक्स्ट हाल ही में किस देश में नो बैन एक विधह कारित किया गया ओपसन C अमेरिका में नेक्स्ट आईपियल में साड़े तीन सो छक्के लगाने वाले पहले बल्ले बाच कौन बन गए हैं उपसन सी क्रिस गेल नेक्स्ट हाली में किंदर सरकार दोरा सुरू की गई ग्राम उजाला कारकरम की सुरूआत कहां से की गई उपसन ए उत्तर परदेश से नेक्स्ट है कि हाली में किस राच सरकार ने देखो अपना रच अभियान की सुरूआत की है उपसन डी अरुनाचल परदेश नेक्स्ट फरवरी 24 में इस्तरों ने किस प्रचेपन यान से ब्राचील की अमेचोनिया एक एवं 18 अन्य उपग्रहों को प्रचेपित किया उपसन CPSLV C51 नेक्स्ट है कि हाल ही में जेंडर और चाइल्ड बजट पेस करने वाला देश का पहला राच कौन बन गया है नेक्स्ट भारत का पहला अपंग क्लीनी किस रच या केंदर सासित प्रदेश में लॉंच किया गया नेक्स्ट है कि किस रज़ सरकार ने पहला हूमन मिल्क बैंक खोलने की गोशना की है नेक्सट है कि ई-कियाबीनेट को लागू करने वाला देश का पहला राच कौन बना विश्व स्वास्त दिवस योस प्रेल को मनाया जाता है तो इस वर्ष वचयर 21 में उसका क्या थीम था नेक्सट है कि दास्ट्री ठीका करण दिवस कम मनाया जाता है और लास्ट कोस्टन है कि पुस्ट तक हाउ टू एवाइट एक क्लाइमेट डिजास्टर के लेखब कौन है और फ्रेंट्स आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा रखता है तो प्रीच मेरे चैनल को सबस्क्राइब लाइक और सेर करना ना बोले तब तक के लिए जै हिंद जै भारत